नवस्कार अप लाइक सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ जैशुका बिहार में एक तरफ सिक्षकों की बहाली चल रही है एक के बाद एक परिक्षाएं ली जा रही है और विपियसी के दोरा ये परिक्षाएं कंड़क्ट कराकर इस स्कूलों में खाली पदों को भरने के कवायत तेज की जा रही है लेकिन एक खबर बिहार से जुड़ी है और बिहार के सिक्षकों के पदस्थापन से जुड़ी है जो हमने सोचा कि आपको बताना चाहिए दरसल खबर ऐसी है कि आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे बिहार में जहां एक तरफ सिक्षकों की जुड़ी चल रही है इस स्कूलों में उनको पदस्थापित किया जा रहा है तो दूसरी तरफ बिहार का एक स्कूल ऐसा है जहां पर सिक्षक जाने से डरते हैं या फिर सिक्षक जाने से डर रहे हैं अब इस स्कूल में ऐसी क्या खास बात है ऐसी कौन सी डराने वाले चीज़ है इस स्कूल में जिसकी बज़े से ये सिक्षक नहीं जाना चाहते वहाँ ज्वाइनिंग के नाम पर सिक्षक पहले ही थर-थर कापने लगते हैं अब बेहार में ही एक स्कूल है और इस स्कूल का इतिहास ऐसा रहा है कि यहाँ पिछले दो साल में ही लगभग लगभग छे सिक्षकों को किड्नैप किया जा चुका है वो भी सिर्फ फिरॉती के लिए आप देखिए फिरॉती के लिए जहाँ सिक्षकों को किड्नैप किया जा रहा है अपहरन होता है वहाँ सिक्षक अगर पढ़ारे जाते हैं तो उनके साथ भी कोई अनुणी नहोजा इस वज़ा से तमाम सिक्षक वहां ज्वाइनिंग लेने से डर रहे हैं अब ये स्कूल कौन सा है और किस जिले में ये स्कूल पढ़ता है वो हम आपको बताते हैं तो ये जान लीजी राज में सिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए लगतार प्रयास किये जा रहे हैं लेकिन बाका का नव स्रिजित प्रात्मिक विद्याले धवा टान इससे अचूता है नकसर प्रभावित बसमाता पंचायत में मौझूद ये विद्याले दो वर्ष से बंद पड़ा है नकसलियों के डर से इस स्कूल के सिक्षकों ने या तो अपना स्थनांतरन करा लिया या पिर आते ही नहीं है इस स्कूल में कुल 80 बच्चे नामांकित हैं इनकी पढ़ाई बातित हो रही है दूर छेतर होने के कारण इन बच्चों के पास किसी अन्य स्कूल का विकल्प भी नहीं है ग्रामीन कई बार सिक्षावी भाग के अधिकारियों से स्कूल सुचारू करने का नुरोध कर चुके हैं लेकिन अब तक कोई पलाफल नहीं अब देखिए दो वर्स पहले की बात करें तो इस स्कूल के प्रभारी प्रधन ध्यापक पंकज कुमार सिंग का अपरण हुआ था बदमाशों ने नकसलियों के नाम पर सिक्षक से 20 लाग रुपे की फिरोती मांगी थी चर्चा के अमसार 5 लाग रुपे देकर सिक्षक ने अपनी जान बचाई हलाके सिक्षक ने फिरोती की रकम देने से इनकार किया है इस घटना के बाद पंकज ने दूसरे स्कूल में अपना तवादला करा लिया इस भैसे विद्याले की सहायक सिक्षक आभा कुमारी ने भी अपना स्थानांतरां दूसरे स्कूल में करा लिया फिलहाल स्कूल बंद पड़ा हुआ है बाद में स्कूल संचालन के लिए विभाग ने तिलकपूर स्कूल के सिक्षक केलाश कुमार मधू को वहाँ प्रतिनियोजित किया था पर दो-दो स्कूल का प्रभार होने के कारण केलाश ने धवा टाण विद्याले जाना छोड़ दिया है अब देखिए यहां से दो किलोमेटर दूर बेला गाओं में स्कूल है लेकिन वहाँ जाने के लिए बेलहरनी नदी के जोखिम भरे रास्ते को पार करना पड़ता है इस कारण बच्चे नहीं जाते हैं अब देखिए इस स्कूल का इतिहास जैसा कि हमने आपको बताया पिछले दो साल के हम बात करें दो साल पहले ही यहां छे सिक्षकों को किड्नैप किया जा चुका है नकसलियों के नाम पर और उनसे फिरोती इसके वज़े मांगी गई और यही कारण है कि यहां सिक्षक जाने से डरते हैं बांका का यह सरकारी स्कूल है फिलहाल दो सालों से बंद पड़ा है और इसलिए बंद पड़ा है क्योंकि अगर वहां सिक्षक गए तो हो सकता है कि उनके जान की हानी हो जाए हो सकता है उन्हें खत्रा हो जाए और हो सकता है कि उनका किड्नैप कर लिया जाए फिरोती के चक्कर में तो ये वैसा स्कूल है एक तरफ बिहार में सिक्षकों को ज्वाइन कराया जा रहा है तो दूसरी तरफ बिहार में कई ऐसे इलाके हैं जहां के स्कूलों की स्थिती बदहाल है और वहां सिक्षक कई कारणों से नहीं जा पाते हैं या कई कारणों से नहीं जाते हैं लेकिन ये का नामांकर यहाँ पर आगे भी हो सकता था अगर इस्कूल चालू रहती तो, तो कई नुकसान यहाँ देखने को मिल रहा है और फिलाल बिहार में जहां एक तरफ सिक्षक और सिक्षा विवस्था को सुधारने की कवाय तेज है, तो बाका के स्कूल पर किसी की निगाहें नहीं जा रही है, गाँवाले परिशान है, बचों का भविश्य संकट में है, मास्टर सहब जाएं तो कैसे जाएं, कहीं किड़नाय अपना हो जाएं। फिलाब बने रहें लाइक सिटीज के साथ, जब तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लीजे, धन्यवाद।